नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। हम बात कर रहे हैं दर्शन शास्त्र को लेकर। दर्शन शास्त्र को हमने शुरू किया था, अब आगे बात करते हैं भारतीय दर्शन का जो विकास है वो किस तरीके से होता है और दर्शन शास्त्र के संदर्भ में जो बातें और बनती है वो आगे बात कर रहे हैं। ये हस्तलिखित नोट्स जो है भवानी सिंह राजपुरोहित सर की ऑफलाइन क्लास के नोट्स हैं, मेरे द्वारा लिखे गए हैं। तो हैंडराइटिंग आपको समझ में आए ना आए, एक बार देख ज़रूर लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा मैटर। अगर आपको समझ में आता है या आपके लिए किसी भी तरीके से इम्पोर्टेंट बनता है तो दीजिएगा प्यार, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं, भारतीय दर्शन का विकास देखते हैं। भारतीय दर्शन का विकास वे विकास देखें तो वैदिक काल में देखें। वैदिक काल में बात करें सबसे पहले, इस काल में जो है वैदिक दर्शन उपनिषद दर्शन का था। तो वैदिक काल में जो है वैदिक दर्शन और उपनिषद दर्शन का विकास दर्शन में क्या हुआ, वैदिक काल में हुआ वैदिक दर्शन और उपनिषद दर्शन का विकास हुआ। अगला है महाकाव्य काल। कौन सा काव्य? महाकाव्य। इसका टाइम पीरियड जो है 500 बीसी से एक 500 बीसी से 500 एडी, यानी कि 500 ईसा पूर्व से 500 ईस्वी तक है इसका टाइम पीरियड महाकाव्य काल का। इस काल में जो है भारत में बुद्ध व जैन धर्म, जैन दर्शन है ना, इसका उदय हुआ था। बुद्ध व जैन दर्शन जो है इसका उदय होता है महाकाव्य काल में। महाकाव्य काल का टाइम पीरियड है 500 बीसी से 500 एडी तक। सूत्र काल की बात करें, सूत्र काल का टाइम पीरियड आप देखें तो 600 बीसी से 300 बीसी तक है, यानी 600 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईसा पूर्व तक। बात करें भारत में दर्शन का जो सर्वाधिक विकास जो है, सर्वाधिक जो हुआ वो सूत्र काल में हुआ और षड दर्शन की उत्पत्ति जो है सूत्र काल वो उत्तर वैदिक काल में बताई जाती है। षड दर्शन आगे बढ़ेंगे, देखेंगे इसको, इसका जो है उत्पत्ति काल जो है वो सूत्र काल में और उत्तर वैदिक काल में बताई जाती है कि षड दर्शन का विकास या उत्पत्ति इसी समय हुई। अब समसामयिक काल में देखें तो इस काल में अब जो फिर गांधी जी आए, अरविंद घोष जी का दर्शन है और डॉक्टर राधाकृष्णन, रविंद्रनाथ टैगोर का दर्शन आता है समसामयिक में। अब देख लेते हैं पाश्चात्य दर्शन और भारतीय दर्शन में अंतर क्या है, बेसिकली क्या क्या डिफरेंसेस है दोनों में देख लेते हैं। भारतीय दर्शन और पाश्चात्य दर्शन में अंतर देखते हैं। पाश्चात्य दर्शन का विकास जो है क्रमिक रूप से हुआ, सीक्वेंसली हुआ। पाश्चात्य दर्शन का जो है क्रम के अनुसार हुआ पाश्चात्य दर्शन का विकास। फिर भी दूसरी तरफ भारतीय दर्शन का विकास जो एक साथ तो नहीं हुआ, किंतु भारत में उदय के बाद कई दर्शन एक साथ एक साथ चलते रहे। अचानक से तो हुआ नहीं, लेकिन कई दर्शन है जो साथ साथ में चलते रहे।
पाश्चात्य दर्शन जो है सैद्धांतिक दर्शन है। पाश्चात्य दर्शन सैद्धांतिक दर्शन है, जबकि भारतीय दर्शन क्या है, व्यवहारिक दर्शन है। पश्चिम में दर्शन का उदय जो है आश्चर्य उत्सुकता के कारण हुआ। पश्चिम के देशों में जो है दर्शन का उदय किस कारण हुआ कि वो जो कुछ जानने के लिए थे, आश्चर्य था कि ये चीज़ें क्यों हैं, उत्सुकता थी, जानना चाहते थे, इस कारण हुआ। ठीक है, पश्चिम के जो दर्शन का उद्देश्य जो है मोक्ष प्राप्त करना नहीं है। मोक्ष प्राप्ति पश्चिम देशों का जो है दर्शन, पश्चिमी देशों का दर्शन का जो है उनका उद्देश्य जो है मोक्ष प्राप्त करना नहीं है। पश्चिमी दर्शन को मानसिक व्यायाम कहा जा सकता है। मानसिक व्यायाम का मतलब मानसिक यानी मस्तिष्क की जो आश्चर्य है, उत्सुकता, उसको कम करने के लिए, जानने के लिए ये लोग जो है इनका उद्देश्य था, तो मानसिक व्यायाम कहा जाता है इसको। वहाँ पर दर्शन का उद्देश्य केवल स्वयं ज्ञान प्राप्त करना है, यानी कि स्वयं ज्ञान प्राप्त करना के संदर्भ में। तो ये पाश्चात्य दर्शन का क्या क्या उद्देश्य हो गया उनका कि वे स्वयं ज्ञान प्राप्त करना चाहते थे। अब भारत में दर्शन का एक साधन, अब जी क्या देखिएगा, भारत में जो है दर्शन क्या एक साधन है, वो साध्य है दुखों से मुक्ति प्राप्त करना। साध्य क्या है? दुखों से मुक्ति प्राप्त करना। साधन हो गया दर्शन, दर्शन के माध्यम से दुखों से मुक्ति प्राप्त करना। साध्य क्या होता है? यानी कि जो आप उद्देश्य जिसे साधना चाहते हैं, जो उद्देश्य आप साध्य साधना चाहते हैं वो साध्य होता है, दुखों से मुक्ति प्राप्त करना। जबकि पश्चिम में दर्शन केवल केवल क्या है, साध्य के रूप में काम लिया जाता है। दर्शन क्या है, साध्य है वहाँ। जबकि हमारे यहाँ क्या है, भारतीय दर्शन में दर्शन जो है वो खुद क्या है, साधन है, बल्कि साध्य हमारा क्या है, मोक्ष प्राप्ति की इच्छा। पाश्चात्य दर्शन में ही लोग यानी this world, इस लोक की बात, पाश्चात्य दर्शन में इस लोक की बात की जाती है, केवल इसी वर्ल्ड में जिस वर्ल्ड हम रह रहे हैं इस दुनिया की बात की जाती है। यानी पाश्चात्य दर्शन में यही लोक की सत्ता पर विश्वास किया जाता है, यानी कि this world की सत्ता पर विश्वास किया जाता है, जबकि भारतीय दर्शन में परलोक की सत्ता पर ज़्यादा विश्वास किया जाता है, परलोक की सत्ता पर ज़्यादा विश्वास किया जाता है। पश्चिमी दर्शन को वैज्ञानिक दर्शन कहा जाता है। साइंटिफिक यह जो दर्शन है वो पश्चिमी दर्शन कहा जाता है उसको, कि पश्चिम दर्शन को वैज्ञानिक दर्शन कहा जाता है, जबकि भारतीय दर्शन धार्मिक दर्शन है। तर्क वितर्क करते हैं पाश्चात्य दर्शन में। पाश्चात्य दर्शन को बौद्धिक दर्शन कहा जाता है, जबकि भारतीय दर्शन को आध्यात्मिक दर्शन कहा जाता है। पाश्चात्य दर्शन क्या है? बौद्धिक दर्शन, जबकि भारतीय दर्शन क्या है? आध्यात्मिक दर्शन है। पाश्चात्य दर्शन जो है विश्लेषणात्मक दर्शन है। पाश्चात्य पाश्चात्य दर्शन क्या विश्लेषण, यानी अलग अलग।
अलग अलग छोटे छोटे रूप में अलग अलग एक टॉपिक हो गया, एक जैसे कि एक यूनिट हो गया, यूनिट का सब टॉपिक लेके अपन अलग अलग जैसे विश्लेषण, तो वो विश्लेषण है, ठीक है। तो पाश्चात्य दर्शन है विश्लेषणात्मक दर्शन है, अर्थात पश्चिम में दर्शन की शाखाओं का अलग अलग अध्ययन किया जाता है, अलग अलग अध्ययन किया जाता है। क्या किया जाता है? अलग अलग अध्ययन किया जाता है। अब वो इनमें कोई संबंध नजर नहीं आता, अलग अलग अध्ययन किया जाता है। जबकि भारतीय दर्शन में जो है संश्लेषणात्मक दर्शन है। भारतीय दर्शन क्या है? संश्लेषणात्मक दर्शन है। भारत में दर्शन की शाखाओं का एक साथ अध्ययन किया जाता है। भारतीय दर्शन में जो है, भारतीय दर्शन में जगत के प्रति दुखात्मक वो अभाव यानी कि अभावात्मक दृष्टिकोण नजर आता है। क्या भारतीय दर्शन में जो है दुखात्मक यानी कि जगत के प्रति दुख की बात है, अभावात्मक दृष्टिकोण नजर आता है, ठीक है। जबकि पाश्चात्य दर्शन में जगत के प्रति सुखात्मक दृष्टिकोण नजर आता है। जगत को हम यहाँ क्या बताते हैं? दुखदाई बताते हैं। जबकि पाश्चात्य दृष्टिकोण में क्या है, वो सुखात्मक दृष्टिकोण रखते हैं इसके प्रति। तो बात मिलते हैं अगले वीडियो में, वैदिक दर्शन की बात करेंगे। नमस्कार।